हालो हां तो आ गए आप लोग है फिर हम लोग सुरू करें जल्दी से कमेंट करके सभी बोलो यास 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 वी आर लाइब नौ क्या आप भी लाइब आ चुके हो चलो चलो फिर फटा फट देर ना करते हुए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं अब बिल्कुल भी हम लोग को देर नहीं करना एक भी सिकेंड के लिए भाया ठीक है बहुत से साथी हमारे जुड़ चुके हैं सभी प्यारे साथियों का दिल से दिल के गहराईयों से बहुत राज बर्मा दुर्गा परधान राहुल रभी संकर सभी जुड़ गए हैं चलिए फिर हम लोग पढ़ते हैं आगे जो भी हम लोग को पढ़ना था और हां आप लोग को एक बात पहले बता दें कि भीया कलास छोड़ के न जाना बाबू अगर सीखना है तो ठीक है अगर मै अंगर जी कमेंट आ रहा आपका ठीक है इस्क्रीन पर कुछ जादा ही चमक रहा है क्या पताओ सभी सब कुछ ठीक है तो बोलो यस कुछ ज्यादा चमक रहा हो तो थोड़ा कम करें प्राइटनेस कुछ जादा लग रही है कि ठीक है और यह क्यों मुझे आज गड़बर लग रहा है चोटा लग रहा है क्योंकि अरच गया यह चली यह ठीक है सब कुछ ठीक है अमीज जी, ठीक है, अन्सू, सब कुछ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं न, तो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, आज हम लोग पढ़ेंगे, बोर्ड मासरूल, इसके पहले हम लोगों ने बहुत कुछ पढ़ लिया है, जो भी साथी इसके पीछे की कलासों को नहीं देख पाए न वो संपर्क करें, PVR Study का टेलीगराम चैनल जोईन कर लें, या फिर प्लेलिस्ट में जाएं, PVR Study लहावा चैनल की प्लेलिस्ट में सारे वीडियो दिये गये हैं, वहां से देख लें, ठीक है, मांसी जी ठीक है, कमेंट आप का आ रहा है, कौसाल बर्मा, ठीक है, रितिक सिं पार्ट ट्वंटी, बोर्ड मास, अच्छा ये बताओ, इसमें से अधिकांस लोगों को बोर्ड मास का मतलब मालूम होगा, किसको किसको मालूम है, हाथ उठाओ जल्दी से यास बोलो, किसको किसको बोर्ड मास का रूल मालूम है, सबको मालूम है, देखो, इसमें हम मास का मतलब क्या होता है यह क्या है और यहाँ पर एक प्यारा सा नन्हा सा question भी हम लिख देंगे तब तक जो लोग जानते वो try करेंगे बहुत ही छोटा सा है यह इन भी साथियों को गड़ित नहीं आती है यह उनके लिए विसेश रूप से है जिससे वो सीख सकें क्या आप इसका आंसर बता सकते हो कोई भी एनिवन क्या आप इस दिये गए question का आंसर कर सकते हो सपना कुमारी बताईए स्वेता गोला अरपीता तूबे अरपीता जी बताईए जबाब दीजिए आप सभी को पता नहीं है आप समझे बोर्ड मास रूल जो इसका मतलब है पहले ये हम लोग सीखेंगे इसमें ये तो बोर्ड मास रूल का परयाप्त question नहीं है इसमें कुछ ही चीज़े हैं लेकिन starting का है ये इसमें हम लोगों को क्या करना होता है धेर सारे जो sign है मतलब चिन है एक ही question में दिये होते हैं उसमें कोश्ठक भी दिया होता मतलब break it फिर हमें उसको final में solve करके simplify करके एक answer लाना होता है उसका ही एक rule होता है कि उसको हम system से हल करते हैं serial से हल करते हैं बीच-कुछ से हल नहीं करते हैं नहीं तो गलत होजाता है जिर का मतलब क्या होता है सभी ज़ल्दी से comment कर दो एक करके finished कर दो में जो other content होते हैं कुछ भी जैसे आमनल न्डरूट पांच दिया है या फिर 25 या स्कॉयर दिया है तो ये सारी राशियों का जो सिंपिल्फिकेशन उता दूसरे नंबर पर होता है वहीं डी का मतलब होता है डी इबीजन डी बीजन मेंस होता भाग क्या होता भीया भाग यह सीरियल है यह बहुत ही कठीन है हिंदी इसकी पोश्ट ठक तो हिंदी आसान नहीं इंगलीस आसान है समझ रहे होना सभी आज पटेल आरा समझ में अब देखो यह हो गए तीन लेटर के मतलब यम का मतलब होता है यहां पे मल्टीपल मतलब गुड़ा आप लोग को बिलकुल सुरू से सीखना है और यह बिलकुल यूटूब पे पूरा कलास चलेगी इसे क्या बोलता है एडीसन addition मतलब जोड और ये क्या है subtraction मतलब घटाना ठीक है क्या है घटाना ये कुल मिला करके पूरा full farm है board mass rule का regular class देखना हर दिन देखना अगर आप सीखना चाहते हो जादा से जादा class को share करिए सभी बच्चे एक साथ आईए YouTube पे हो सकता बाद में ये वीडियो उपलब्स ना रहे इसलिए रात में 9 वजे ही देख लो 9 से 10 के बीच में देख लो नहीं बाद में वीडियो नहीं मिलेगा डिलीट हो जायागा तो ये मत कहना कि हम नहीं देखे थे इसलिए time निकालो कोई भी काम कर रहे हो काम छोड़ के कलास देखो फिर बाद में काम कर लो सभी समझ गए ना चलो इसे क्या करना है हमें हल करना है देखिए प्यारे साथियों यहाँ पर अगर हम इसके अनुसार चलें तो क्या क्या है पहले बताओ मुझे break-up है क्या इस question में कोई बोले इसमें break-up है क्या क्या इसमें आफ है मतलब यह sorry other रासिया या फिर आफ जो भी समझो आप दोनों ले सकते हो या तो गुड़ा का चिन्द मतलब आफ का मतलब यह समझो आप इसे यह तो पुराना होगया other क्या इसमें कोई राशी स्क्वायर में है या कोई अंडरूट में है नहीं है न यह मिन्स मल्टिपल क्या इसमें कहीं गुड़ा का चिन्द है क्या इसमें कहीं गुड़ा का चिन्द है नहीं है राजवन्ती अंसु मिस्रा चिराग वही तिन लोग का कमेंट आ रहा पहले ठीक है नहीं है इसमें है क्या फिर जो कुछ नहीं तो इसमें a means addition है yes means subtraction है सिर्फ दो चिन्हा है तो दोनों में से मुझे यह बताओ पहले plus का आता है कि पहले minus वाला भाई इसमें a पहले है yes बाद में है ना तो पहले means addition पहले क्या करेंगे जोडने वाला काम करेंगे ठीक है चलो देखो तो जोड़ेंगे क्या क्या जुड़ेगा यह समझो जो जो गिंती के पहले plus का चिन्हा है या फिर कोई चिन्ह नहीं है वो जुड़ेगी बाकी और जिसके पहले minus है वो घट जाएगा तो देखो बच्चा यह 14 भी plus में है और यह 5 भी plus में है इन सब को तुम जोड़ लोगे तो चौदा पांच हो जाएगा और नईस एक बीस ठीक है सब को जोड़ लोगे तो हो जाएगा 20 माइनस कदो अब लाइस्ट में जब कुछ नहीं बचा तो घटाई लेंगे मजबूरी में कितना है घटार आएगा सब को समझ में आया सभी बोलो जल्दी से यह समझ में आया और हाँ एक वात और प्रामिस करोगे खुद से कसम खाके कि खोड़ के नहीं जाओगे अगर गड़ित सीखना है छोड़ के नहीं जाना हो सकता है आपको यह आ रहा हो लेकिन अभी बहुत कुछ इसमें हम सिखाएंगे उसमें से कुछ चीजें ऐसी भी होंगी जो आपको नहीं आ रही होंगी अगर आप step by step देखोगे बाकी YouTube पे वीडियो खोज लोगे कहीं 10 वीडियो मिल गया कहीं 5 वीडियो मिल गया किसी चैनल पे 20 मिल गया लेकिन किसी भी चैनल पे पूरा नहीं मिलेका complete तुमें लगेगा कि दो चार टॉपिक सीख के पूरा सीख गयो लेकिन जब competition वाली गड़ि टू माइनस का है इसमें नाइन इसका अंसर कितना सकता है कोई बताएगा कोई बताएगा कि रोंजी लाल जी आप ही बता दो बाबू चलो चांदनी कुमारी तभी कोसिस करो एक बार चल दी से फटा-फट देर ना करो भाईया देखो यार मजा नहीं आती अगर आप लोग अंसर नहीं बताते ट्राई नहीं करते हो आज यह मेरा सिस्टम गड़वड इसी में सवारज गया है और यह मैं चुड़ाया भी नहीं इसको छोटा हो रहा है इस वजा से कोई बताएगा देखो बहुत से बच्चों के उत्तर भी आ रहे हैं सपना कुमारी राज पटेल अब देखो मैं बताता हूं बहुत ही स्मपल सा है इसमें इसमें बोर्ड़मास रूल का सारा फंसन नहीं है सब कुछ नहीं समय वह इसमें और इसमें यहां से यम करेंगे फिर यह करेंगे गिःस करेंगे ओके यह 43 है प्लस सबसे पहले यह हम करेंगे मतलब मल्टिपल तीन का दो में गुड़ा 6 और माइनस यह 9 यह पहला इस्टफ हो गया दूसरा करेंगे मतलब एडिसन करेंगे तो यह प्लस में है यह भी देखो प्लस में है यह जुड़ेगा तो 43 4649-9 फाइनल में कितना आएगा बही चालीस आएगा अंजली कुमारी बहुत अच्छे सपना कुमारी आरती गिरी पॉसल बर्मा ठीक है पोसिस आप लोग करते रहो बाकी कोई टैंसन नहीं लेना अगर आपको गड़ित नहीं आती है गारंटी हमारी है कि आपको मैथ आएगी मैथ आएगी नहीं दोड़ेगी सरपट दोड़ेगी बुलेट ट्रेन की स्पीड से जादा तेज दोड़ेगी बस आपको क्या करना है पढ़ते रहना है ठीक है कुछ कुछ कुश्चन हमने यहां पर बनाये हुए हैं और कुछ आसान कुश्चन भी आप देखोगे पहले ज समझ लो सिर्फ पढ़ना ही सब कुछ नहीं होता है सिस्टम से पढ़ना बड़ी बात होती है जिनको गड़ित नहीं आती वो क्या करें पता है जैसे चोटे-चोटे जो भी कुश्चन है पहले उनको पढ़ें अगर आपको आने लगा तो आपका confidence बढ़ेगा अंदर से खु ठीक है अगर आपका confidence बढ़ता है जैसे यहां पर class में अगर देखोगे तो आपका confidence level काफी ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि आपको आएगा अगर आएगा तो फिर आगे काम बनता गया यह थोड़ा चोटा कर लो भाई यह ऐसा नहीं तो क्या है ना अभी अगर दसमलों ग लबिंग संजू राजपटेल चलिए बताइए चल्दी करिए देर मत करिए फटाफट देखो अब क्या करना इसमें इसमें अगर देखो तो जैसे जैसे हम question पर आगे बढ़ रहे हमारा बिस्तार हो रहा है मतलब extension हो रहा है questions का हो रहा है कि नहीं पहले जो मैंने किया उसमे सिर्फ जोड़ना घटाना था दूसरा मैंने जो किया था उसके बाद उसमें जोड़ना घटाना गुड़ा भी था अब की वाले में देखो जोड़ना घटाना गुड़ा भाग सब है बोलो है कि नहीं है ना भाया तो चलो सबसे पहले क्या करेंगे कोई बताएगा सबसे प सबसे पहले करेंगे पिर यह पार्ट करेंगे मल्टीपल और फिर यह प्लस वाला करेंगे कि टीन नंबर करेंगे हैं लाउच्त में सबसे बाद में चुपचा बचा खुचा चार नंबर पर इसको समझ में है ना क्लास को पूरा देखना मैं फिर से बोल रहा हूं अगर सीखना है तो पूरा देखना जाना नहीं बीच में चलो तो बच्चा सबसे पहले भाग करेंगे बाबू उसके पहले कि जितने भी फंसा ने उसको ऐसे जो भी नंबर हैं वैसे लिख लिए तो एल था प्लस का चिन था इसका काम खतम हो गया बाकी का जो जैसे बचरा बच्चा वो इससे लिख दोगे माइनस का दो गुड़ा का चार बस हो गया जितने चिन है उतने लाइन में लगेगा दूसरे लाइन में क्या करेंगे गुड़ा करेंगे यह दूसरे नंबर पर मल्टिपल था आपकी इसको क जाएगा फाइनल में हो जाएगा छे इसका आंसर कितना आएगा सिक्स परियंका राज बहुत अच्छे राज पटेल रभी संकर तोयता गोला संजू ठीक है आप लोग देखो एक बार कोशिज किया करो बस बिल्कुल टेंसन मत लेना हिम्मत नहीं हारना कभी गड़ित आएग गल्स बोईज जो काफी जादा एज के हो चुके होते हैं मतलब लाइड उमीद होती है कि मैश्ट की वज़ा से नहीं मिल रही है मैश्ट की वज़ा नहीं मतलो मैश्ट की तो जिम्मेदारी हमारी है बाकी और सब्जेक्ट आप पढ़िए और जो सिस्टम गडबड हुआ है इसमें आप पढ़े लिखे लोग चुनाओं में भी भाग लीजिए भाई तभी तो कुछ बदलने वाला है ना कि पढ़ाई की कीमत भी लोगों को मालू होनी चाहिए ना इस देश में सबसे ज़्यादा इज्जत मान सम्मान होता है और चुनाओं का होता है बाकी टीचर या पढ़ाई या स्वास्त इसका कोई मतलब नहीं है कोई मायने नहीं है कोई मतलब वरियता नहीं मिलती की यह सबसे बड़ा क्या है क्या बोलें आगे जाने तो चलो नहीं तो यह हमारा रास्ता ही चेंज हो जाएगा अगला देखो 14 का 1 अपान 2 इन्टू देखिए इसका आंसर आप लोग गेस करिए प्लस 3 इन्टू 7 प्लस 3 इन्टू 7 इसका आंसर कोई बताएगा क्रिफना गुपता बताईए जबाब दीजिए एक एक अभी इसमें कुश्चन और भी है थोड़ा साही और आगे बढ़ेगा इसको मुझे मिटाना पड़ेगा चलो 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 माइनस 10 डिवाइड वाई दो माइनस 10 डिवाइड वाई दो चलो इसका अंसर कोई बताएगा देखो यह थोड़ा और बिस्तरित हो गया ना इसमें कुछ और चीजें सामिल हो गई है न इसमें कुछ और चीजें सामिल हो गई चलो बताओ कोई बताएगा एनिवन रोबिन लबिंग संजू मानसी कोई बताएगा भाई कोउसिस करो यार देखो त्राई करो कुछ भी बताओ तुम गलत सही कुछ बताओ कमेंट करते हो न तो मुझे लगता है कि आप लोग कोउसिस कर रहे हो कमेंटी नहीं करते हो तो फिर बहुत गंदा लगता है चलो ठीक है आप चलो देखते हैं सबसे पहले अभी आपने देखा था ये जो बोर्ड मास रूल का ये जो नाम है इसी नाम के अंदर सब है आपने क्या देखा था पहले ब्रेकट करते हैं कुछ जादा ही चमक रहे का मुझे लग रहा है पहले ब्रेकट करते हैं फिर क्या करते हैं डिवीजन करते हैं अदर वाला जो होता उसको करते हैं इसको मैं थोड़ा सा चमक कम कर देता हूं थोड़ा सा रुखजा भाई ठीक है अप साही रहेगा वस्ते कुछ जादा ही चमक रहा मुझे लग रहा है फिका दिख रहा है प्रियंकर आज का तेईस हा रहा है चांदनी कुमारी कभी आ गया कृष्णा गुपता देखो बच्चे सबसे पहले इसमें ब्रेकट तो है नहीं हो है मतलब अदर या आफ इतना जब हम हल करेंगे तो क्या होगा आपको पता है इसको कहीं दूसरी जगा लाके निप्टालो यह कि इसका मतलब सिर्फ इतना ही हुआ इससे ज्यादा कुछ नहीं हुआ यह कितना हो जाएगा भाई काट दोगे इस पर गुड़ा का नहीं लग जाये का जानते हो जब यह ते बनायगा मतलब यह फैइनल में कितना वाजाएगा यह प्लस तीन गुड़ा साथ माइनस 10 डिवाइट बाई दो पहला स्टेप हो गया अब देखो थोड़ा सा छोटा हो गया छोटा हो गया कि नहीं थोटा हो गया ना से जल सवाल लेट नहीं होना है ठीक है देखिए नंबर स्क्रीन पर जो चल रहा है ना बाबू उस पर अगर आप वाटसप का गुरूप जॉइन करना चाहते हो तो गुरूप जॉइन लिख के भेज दो अपना नाम के साथ में जॉइन कर दिया जाएगा उसमें कलास की लिंक आती ह और टेलीग्राम चैनल पर सबसे ज़्यादा तो उसको जॉइन करो चलो पहला इस्टफ हो गया अधर वजो था फंसन इसमें मैंने इसको हल कर दिया दूसरे इस्टफ में हम क्या करते हैं यह आप क्या करेंगे डिवीजन हाँ डिवीजन है डिवीजन करेंगे तो चलो कितना समझ में आया ना यह कलास उनके लिए होती है जो मैथ से उमीद छोड़ चुके हैं मैथ की वज़ा से बहुत बड़े टेंसन में हैं काफी ज़्यादा परिसान है हमारी कोशी से ना उनको मैथ में माश्टर बना देंगे बिलकुल टेंसन मत लेना बिलकुल गड़ित आएगी बिलकुल हंडेड परसेंट आएगी चलो अब अगले स्टप में मल्टिपल डिविजन के बाद मल्टिपल होता है तो यह कर लो तो सेवन प्लस यह तीन सत्यकाइस माइनस का पांच बाकी का जैसे है वह ऐसे लिख दोगे उसमें कोई बदलाव नहीं होगा जैसे है है अब सिर्फ दो चिन बचा है यह प्लस है यह माइनस है प्लस प्लस जूड़ जायागा यह हो जाएगा 28 नीचे दिख रहा है तो कोई दिक्कत नहीं 28-5 फाइनल में आएगा 23 कि इतना आया 23 कि समझ में आया देख लीजिए मैं सामने से हट गया हूं छुप गया हूं आध को भी आया परसा सिंग कृष्णा गुपता लबिंग संजू स्यूकांत सुकला राज पटेल सबको आया समझ में जल्दी से सभी बोलो यस फटा फट यस और सभी साथी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे यह आपके पीवीर स्टेडी परिवार का तीसरा चैनल है जो चैनल न देखे नहीं तो ट्रेलर देख रहे हो वह भी तो देखे ही नहीं को कौन सा ऐसा गाना एक कोई आया ना पिच्चर दिखाऊंगे ट्रेलर ऐसे कुछ है मुझे याद नहीं हरा लेकिन कुछ-कुछ याद आ रहा है फिलहाल हम वह नहीं दिखाने वाले हैं मैं थे एक बोरिं लग जाता वहां क्या होता है नेंद नहीं आती ना और क्या क्या होता है वो तो सब जानते हो ना तुम लोग जानते हो ना चलो नेंद नहीं आती है और चैन नहीं आता है दिल को करार नहीं बहुत सारी बिमारियां हो जाती है ज्यादा अगर हम ध्यान देंगे तो और बढ़ जाएंगी इसलिए चलो कुश्चन पर चलते हैं कौन सा हो जाएगा छठा नंबर डाल दो देखिए आप कोश्ठक भी हम लगाएंगे क्योंकि अब तक कोश्ठक कोश्ठक तो लगाते नहीं थे यह टू प्लस सेवन माइनस का नाइन क्या लिखोगे माइनस का नाइन और इन्टू थ्री देखिए अब हम धीरे-दीरे बिस्तरित कर रहे हैं इसको अब इसमें कोश्ठक भी आ रहा है प्रेकट भी सामिल हो रहा है ना हो रहा ना सामिल अब तक कोश्ठक वाला नहीं था अब मुझे यह बताओ सबसे पहले इसमें क्या करेंगे देखो भाई आप लोग कोशिस करो बाबु ठीक है अगर ट्राइ करते हो न तो बहुत बेतर होता है पुलबिंदर कौर कौन है भाई बार बार कर रहा है एक ही कमेंट अगर बार बार कोई कापी पेस्ट करेंगा तो उसे एकदम से बलक कर देंगे मिश्टर राज पटेल समझ रहे हो ना बच्चा राजवन्ती कुछ लोगों को कमेंट मुझे बड़े लंबे चौने दिख रहे हैं नहीं को पोल समझ गए ना चलो कि भी ओडी एम एस बोर्ड मास बोर्ड मास का मतलब यह हुआ पहले ब्रेकट फिर अदर जो भी इसमें दिये रहेंगे फिर डिबीजन मल्टीपल एडिशन सब्स्ट्रेक्शन तो सबसे पहले हम करेंगे बी मिंस ब्रेकट अब ब्रेकट का भी रूल होत है खो भी आब ब्रेकट चार प्रकार का होता है ना मुख न रूप से ये इक्टिए है इसे होता है टंस काम है इसे होता है लेकिन आखिम चलाओं बना है तक ए उओस इसे होता है और एक कोष्टक है से होता जिसे रेखा कोश्ठक बोलते हैं सब सीधा सीधा होते हैं तो इसमें भी होता है सिस्टम क्या होता है अगर कहीं किसी कुश्चन में चारों कोश्ठक दिये हैं तो सबसे पहले छोटकववा को हल करते हैं एकदम छोटकववा उसके बाद उससे बड़ा फिर उससे बड नहीं है न चोटे में न बड़े में चलो देखो तो सबसे पहले इसमें क्या करेंगे जोटा कोश्ठकल करेंगे हाँनाम तुम्हें बताया नहीं यह बड़ा कोश्ठक है ये चोटा कोश्टक है, एक्ति जो ऐसे टेढ़ा मेरा बनाया था, वो मझला कोश्टक है, और जू ऐसे खीचा था, वो रेखा कोश्टक है, सबसे पह— उसमें चोटा कोश्टक हल करेंगे, ठीक है, उसके पहले जो भी जैसे हैं, इनको ऐसे लिख देंगे, यह 14 इंटू फोटा कोश्टक में जो भी हैं इनकी सारी गत्विधियां कर लेंगे तो साथ दो हो जाएंगे 9 माइनस का 9 और इंटू 3 देखो यह 9 जो है साथ दो जोडने पर आया था दूसरा वाला 9 पहले से था उसको मैंने लिखा है सबको समझ में आया ना किसी को कुछ दिक्कत है नहीं न किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं न चलो आगे बढ़ें जो कोई 99 बता रहा है ठीक है कोशिस करो बहुत अच्छे बच्चे देखो भई आब क्या करेंगे अब हम बड़ा कोश्टक खल करेंगे लेकिन बड़ा कोश्टक के अंदर ही तो सारी कहानी है इसमें फिर क्या करेंगे फिर अंदर में गुड़ा का चिन है और माइनस का चिन है तो पहले क्या करेंगे गुड़ा करेंगे तो सारे को जो भी मल्टीपल है इनको मल्टीपल कर लो सिम्पल सी बात है 149 है कितना हो जाएगा 126 और माइनस 937 ठीक है 99 आयगा इस हिसाब से तो कितना आयगा 99 कि कुछ गड़वड है का इसमें 10 डिवाइड बाइड दो एक्विस्चन पूरा लिखा ही नहीं गया था ना उस हिसाब से ठीक है जितना लिखा था उतना ठीक है इसमें और भी थोड़ा बिस्तरित था तो थोड़ा आंसर इसका छोटा हो जाता अंसु समझ में आया अतुल कुमार आपको भी आया चिराग नहीं समझ में आएगा बिलकुल एंसन मत लेना ठीक है बच्चा देखो एक ही बात को बार बार ना कमेंट करो में कई बार बोल जो भी कर रहा है आप अपना दूसरा मैसेज लिखो उसे भेजो कोई दिक्कत नहीं लेकिन तुम लिखना नहीं चाहते कि वाल पेस्ट करके ढकेल देते हो तो अगले को डिश्ट पास नहीं होता इस वज़ा से हम यह कलास बहुत बड़ी नहीं पढ़ा सकते हैं आप हर तिन रात के 9 वज़े से आओ लाइब और पढ़ाई करो यह जुलाई तक आपकी कलास PVR स्टडी 2.0 चनल पर लाइब होगी जुलाई के बाद फिर से आपका यह कलास PVR स्टडी करिए ठीक है अगर कोई समस्या होती है तो आप हमारे हल्प लाइन नंबर पर सुबह 10 बज़े से सामके आप 4 बज़े तक टाइम रखा गया है संपर कर सकते हैं ठीक है आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद दिल से अगर कोई भी आपकी बात है जो हम नहीं समझ पाए सु गुरूप में मैसेज पाके पढ़ सकते हैं उनके लिए गुरूप बनाया गया है और लेकिन डंडा ना किया करें भाई देखो वीडियो काल करने लगते हो रात में 12 बज़े फोन करोगे एक बज़े 24 घंटे को ड्यूटी नहीं करता है यहां पर ना कि मतलब जब भी फोन क अगर आप यूटूब पर डाउनलोड भी कर लोगे तो फिर आपको आगे वीडियो नहीं मिलेंगे इन बातों का ध्यान रखना डाउनलोड नहीं करना है शेयर कूप करना है